नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज आपके साथ इस कार्यक्रम में एक सीधे से सवाल की हम पड़ताल करेंगे। सवाल यह कि क्या विश्व कूटनीति में, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में अमेरिका का दबदबा कम हो रहा है, उसका वर्चस्व कम हो रहा है, उसे चुनौती मिल रही है? और इसके लिए हम जाएंगे दो महाद्वीपों की तरफ। सबसे पहले हम चलेंगे आपके साथ Africa. जी हां, Africa. Africa में Africa को लेकर एक बहुत खास समिट हुआ, सेकेंड समिट ऑफ डेमोक्रेसी। इसमें जिस तरह से दुनिया ने देखा, 55 देशों में से सिर्फ और सिर्फ 8 देशों ने शिरकत की, और जिन्होंने शिरकत की उन्होंने भी अमेरिका की मंशा पर सवाल उठाया। और इसी के साथ साथ हम आपको ले चलेंगे इस महाद्वीप की तरफ, लातिन अमेरिका की तरफ। और यहां पर जिस तरह से यहां का सबसे बड़ा देश Brazil चीन के साथ समझौता करता है, और इस समझौते की खास बात यह है कि अमेरिकी डॉलर इससे बाहर है, यानी Brazil और चीन ने अपनी अपनी मुद्राओं में, अपनी अपनी करेंसी में समझौता किया। इसका क्या असर पड़ेगा विश्व कूटनीति में, विश्व अर्थव्यवस्था में और अमेरिकी दबदबे में? आइए इस पर बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, आज पड़ताल में हम सबसे पहले बात करेंगे Africa की। Africa चर्चा में है। हमने देखा सेकंड समिट फॉर डेमोक्रेसी हुई जिसमें Africa पर चर्चा थी। Kamala Harris भी पहुंची Africa, जाम्बिया पहुंची, और जाम्बिया पहुंचने के बाद और कुछ देशों में जहां गई वहां पर काफी चर्चा रही, सघन चर्चा रही, कई स्टेटमेंट्स, और खास तौर से जिस तरह से जाम्बिया के जो लीडर हैं सोशलिस्ट पार्टी के, उन्होंने सीधे सीधे बयान दिया। और इनका जो भाषण है, मुझे लगता है आपकी प्रतिक्रिया जाने से पहले मैं चाहूंगी कि हमारे दर्शक यह भाषण जरूर सुने फ्रेड मेम्बे का, कि किस तरह से वो सीधे निशाना साधते हैं अमेरिका पर।
A country that has toppled so many governments in Africa, that has led so many coups in Africa and other parts of the world, a country that has killed so many of our leaders in Africa and other parts of the world, the killers of Patrice Lumumba, those who toppled Kwame Nkrumah, those who killed Nasser, those who killed Muammar Gaddafi, today are coming to teach us about democracy.
A country that has been built on brutal force, on enslavement of other human beings, on the humiliation of Africans, the exploitation of Africans, the plunder of Africa, today is coming to teach us about democracy. If you have no respect for the dignity of others, if you have no respect for the sovereignty of other countries, you cannot claim to be a champion of democracy.
जो आपने कहा बिल्कुल सही है कि इस second summit of democracy America के दृष्टिकोण से भी सफल नहीं रहा। पहला समिट फॉर डेमोक्रेसी भी एक हिसाब से फ्लॉप शो था, और अगर ये समझ था कि शायद वो कोविड-19 का दौर चल रहा था इसलिए हुआ, इस बार भी कोई उसमें ख़ास शिरकत देशों को करने को देखने को नहीं मिला।
जो दर्शक देख भी सकते हैं नक्शे में।
इसमें 55 देश है Africa में, 8 देश उसमें एक किसी ना किसी भूमिका इस so called summit for democracy में निभाए। मतलब 55 देशों में से ज़्यादातर देश इस पे भाग नहीं लिया और बहुत कम ही देश इस पे भाग लिया। तो इसके साथ साथ फ्रेड मेम्बे, जिसका आपने जिक्र किया, इसका जो कहना था ये यह था कि देखें आप डेमोक्रेसी की बात हमें सुनाने आए हो Africa में, और आपने Africa में किया क्या है। तो उन्होंने बोला साउथ Africa, जिसमें इतना बड़ा लंबा संघर्ष रहा, जिसमें चंद परसेंटेज क्या कहेंगे सफ़ेद चमड़े लोगों की वाइट प्रिविलेज अपार्थाइड स्टेट रहा,
जो गोरे लोगों का नस्ल पर आधारित राज्य रहा पूरा।
आधारित था, और उसमें चाहे ब्राउन स्किन ब्लैक स्किन के लोग जो है उसमें तो ख़ास तौर से चमड़े का रंग जो है नापा जाता था और उसमें कोम टेस्ट भी होता था। बाल में अगर आपका कोम रख दे, कंघी रख दे, तो कंघी सीधा रहता है, गिर जाता है, उसको कोम टेस्ट कहा जाता है, तो नस्ल पहचानने के लिए कि इसका क्या नस्ल है।
कंघी रख दें,
तो ये इस तरह से रंगभेद को पूरी तरह से अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस ये सब ने समर्थन किया था, उसका जिक्र किया। इसको ये भी कहा कि आपने किन किन देशों में आपने हमारे लीडर्स को आपने हत्या की, जैसे पैट्रिस लुमुम्बा जो कांगो के लीडर थे, सभी उसके बारे में हमारे पीढ़ी में तो जानते थे, मेरे ख्याल से आज भी जानते हैं।
हत्या करवाई। जी।
इसके बाद सबोरा मशेल बुर्किना फासो के लीडर थे, उनकी हत्या हुई।
एक अहम बात उन्होंने की जो बहुत संवेदनशील बात है कि अमेरिका तमाम देशों में, और यहाँ पे दर्शक नक्शा भी देख सकते हैं कि किन देशों में, Africa के किन देशों में उन्होंने सत्ता में परिवर्तन किया जोर जबरदस्ती करके। तो ये भी एक बहुत दुखती हुई नस है पूरे के पूरे Africa उपमहाद्वीप की।
उन्होंने इसकी तो जिक्र की ही कि आप डेमोक्रेसी का हमें समझाने आए हैं, आपका क्या भूमिका Africa में रही है। उसके साथ साथ ये भी दर्शाया कि आपने साउथ Africa में लीडर थे, जो लीडरान थे, बल्कि नेल्सन मंडेला को आपने इतने साल जेल में बंद रखा, तो ये तो आपने डायरेक्टली हत्याएं की। इसके साथ साथ अब और भी आपने बहुत सारे चीज़ें की, उसकी बहुत बड़ा जिक्र नहीं कर रहा हूँ, पर मैंने जो कहा ख़ास तौर से उन्होंने ये भी कहा कि गाना में एनक्रूमा को सत्ता से बहिष्कार करना, उसके खिलाफ कू करना, उसके पीछे भी अमेरिका के हाथ थी। तो कहता है आप कौन हो, हमें
जी, हमें लोकतंत्र की पाठ पढ़ाने वाले।
लोकतंत्र की पाठ पढ़ाने आए हो और हमें लोकतंत्र समझाने आए हो। आज अब कहाँ से अब लोकतंत्र की दुनिया में नुमाइंदे निकले, नेता निकले, ये कैसे हो गया, जबकि आपकी भूमिका दुनिया में कू कराना और तख्ता पलट करके अपने पिट्टू को बैठाना, ये आपका काम रहा है। और इसीलिए ये मैप तो आप देख ही रहे हैं, ये मैप तो सिर्फ चंद देशों की कू की बात है, और कहाँ कहाँ पर और हत्याएं की है, क्या क्या और की है, उसकी इतिहास।
कहानी पूरा अलग ही है उसका। जिस तरह से उन्होंने पूरे Africa में सैनिक हस्तक्षेप, सीधा हस्तक्षेप और अप्रत्यक्ष हस्तक्षेप के जरिए उन्होंने हिंसा बड़े पैमाने पर और अस्थिरता पैदा की, वो भी क्योंकि लीबिया को लोग भूले नहीं हैं।
लीबिया में सत्ता में मुअम्मर गद्दाफी को हटाना, इसके साथ साथ आपने जो कहा, इसके साथ साथ जो अभी भी इनका बहुत बड़ा इन इलाकों की अर्थनीति पे उनके पास बागडोर है, क्योंकि IMF world bank की प्रभाव Africa में बहुत है।
जी जी
और ये भी हमको अगर ये बात जब कर ही रहे हैं, कीनिया के बाद भी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर जिस तरह से ब्रिटेन ने लाखों वहाँ पर को कैद की थी और बड़े पैमाने पे हत्या की थी, उसकी भी इतिहास Africa में है।
जी।
तो जब फ्रांस, इंग्लैंड, अमेरिका आके कहते हैं हम आपको डेमोक्रेसी समझाएंगे, डेमोक्रेसी के हम नुमाइंदे हैं, तो उसका दुनिया पर क्या असर पड़ता, लगता है उनकी ये इसीलिए याद नहीं रहता, इनकी अपनी पाठ वो खुद पढ़ के आते हैं, दुनिया का क्या पाठ है वो देखना नहीं चाहते।
और इसीलिए ये गुस्सा बहुत जायज है और तुरंत निकला भी। हमने देखा कि सिर्फ 8 देश शामिल हुए 55 देशों में। और इसी के साथ साथ मुझे लगता है दर्शकों को ये नक्शा भी देखना चाहिए, क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं कि Africa में इतनी नाराजगी और Kamala Harris का जाना और वहां विद्रोह में आवाजें उठना, गुस्से में आवाजें उठना, उसका एक बहुत बड़ा कारण ये जो सैंक्शंस हैं वह भी हैं।
हाँ, सिर्फ हस्तक्षेप नहीं, कि किसी नेता को गिराना, किसी को गद्दी में बिठाना, सिर्फ इतना ही नहीं, उन पे डायरेक्ट सैंक्शंस अमेरिका की इतने देशों में Africa की है। तो ये सरासर उनकी अर्थनीति पे हस्तक्षेप करना है। तो यह चीज अमेरिका आज के तारीख में सिर्फ मिलिट्री कूज नहीं, मिलिट्री हस्तक्षेप नहीं, उसके साथ साथ से बड़े पैमाने पे आर्थिक हस्तक्षेप सैंक्शंस के जरिए कर रहा है। ईरान पे आप जानते ही हैं कितने सालों से सैंक्शंस है, रूस के ऊपर तो सैंक्शंस की बात बहुत बार हम कर चुके हैं।
जी
बहुत देशों पर ये तो सैंक्शंस की धमकी है, ये तो सैंक्शंस वो लगा रहे हैं।
जी,
और इसीलिए सैंक्शंस एक दुनिया में मिलिट्री इंटरवेंशन के साथ साथ आर्थिक सैंक्शंस एक बहुत बड़ा अमेरिका का हथियार रहा है, जो दुनिया में इसका प्रभाव बढ़ने की कोशिश वो कर रहे हैं।
और इसीलिए गुस्सा भी निकलता है। अब इसी क्रम में एक दूसरी खबर, वो भी बहुत अहम खबर है और जिससे अमेरिका बहुत बेचैन है। यहाँ पे जो गुस्से में स्वर उठे वो तो उठे, लेकिन हमने ये देखा कि जिस तरह से Brazil और चीन ने समझौता किया और समझौता अपनी अपनी करेंसी यानी अपनी अपनी मुद्राओं में वे ये समझौता कर रहे हैं, मतलब साफ है कि अमेरिका अमेरिकी डॉलर को बाहर रख के कर रहे हैं।
बिल्कुल सही है कि वो अपना ट्रेड रिलेशनशिप बेचना खरीदना जो है अब से अपने करेंसीज में करेंगे।
जी
वो डॉलर में जो बीच में आता था हर ट्रांजैक्शन में, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस में डॉलर बीच में रहता था, क्योंकि दुनिया का ये रिजर्व करेंसी है, तो इसीलिए सब ट्रेड डील्स डॉलर में होता था ज़्यादातर।
जी
ये अब बंद करके लोग एक दूसरे की करेंसी में इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि सैंक्शंस पे शायद इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। जो आप मार्क रूबियो की तस्वीर दिखाते हैं,
जी, मार्क रूबियो, हाँ, क्योंकि हम चाहते हैं कि इनका जो भाषण है वह भी हमारे दर्शक सुने। बहुत अहम है कि रिपब्लिक पार्टी के नेता हैं ये, और ये बता रहे हैं कि ये जो समझौता हुआ है Brazil और चीन के बीच, यह किस तरह से अमरीकी डॉलर प्रभुत्व को खत्म करेगा और अमेरिका के लिए जिसका फेवरेट शगल रहा है अभी तक, सबसे पसंदीदा हथियार सैंक्शंस लगाना, वह कारगर नहीं हो पाएगा।
Today, Brazil, in our hemisphere, largest country in the Western Hemisphere south of us, cut a trade deal with China. They're going to, from now on, do trade in their own currencies, get right around the dollar. They're creating a secondary economy in the world, totally independent of the United States. We won't have to talk about sanctions in 5 years because there'll be so many countries transacting in currencies other than the dollar that we won't have the ability to sanction them.
बिल्कुल सही है आप जो कह रहे हैं। आप देख सकते हैं इसका वजह क्या है।
अगर आप 20 साल पहले जाएं, उसकी तस्वीर देखें, दुनिया की ट्रेड का जो मुख्य रूप से किस देश के साथ होता था, अब देखेंगे जो ब्लू रंग का है वो अमेरिका के साथ वो उसकी ट्रेड होती थी।
जी।
तो जितने जितने यहाँ ब्लू रंग के देश हैं उनका मुख्य पार्टनर ट्रेड में अमेरिका था।
तो 2000 तक रंगा हुआ है, आधिपत्य है ब्लू रंग का, यानी अमेरिका का।
1990 सोवियत यूनियन का फॉल होने के बाद, गिरने के बाद, इस इलाका भी जो है डॉलर का प्रभुत्व इस इलाके में भी आ जाता है। तो ये है 2000 की तस्वीर। अब देखिए 20 साल में रंग में कितना फर्क आ गया है।
जी।
जो Africa हो, चाहे लैटिन अमेरिका हो, चाहे दूसरे एशिया हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, भारत हो, ऑस्ट्रेलिया हो, वेस्टर्न यूरोप का बहुत बड़ा हिस्सा, उसका मुख्य कारोबार इस वक्त चीन के साथ है।
भारत हो, ऑस्ट्रेलिया हो, पूरा का पूरा यूरोप, बड़ा हिस्सा,
और अमेरिका का बहुत चंद देशों की अमेरिका के साथ मुख्य कारोबार है। अब देख सकते हैं सिर्फ वेस्टर्न यूरोप के चंद देश को छोड़ते हुए, और यहाँ भी कुछ जो वेस्टर्न यूरोप के देश है, इसके अलावा और कहीं मुख्य रूप से इनको देखने को नहीं मिलता है, एक इक्का दुक्का छोड़ के।
जिसमें फ्रांस काफी अहम है और बाकी देश हैं। जी जी।
तो मुख्य रूप से इस वक्त ट्रेड पार्टनर्स जो है, लैटिन अमेरिका हो, Africa हो, एशिया हो, यूरोप भी, मुख्य रूप से चीन को अपना मेन ट्रेडिंग पार्टनर चीन उनका बन गया है।
और ऐसे में Brazil का, जो कि लातिन अमेरिकी देश में सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, और हम यह भी जानते हैं कि यहाँ पर अभी लूला चुनाव जीत कर आए हैं और राजनीति ने वाम दिशा ली है, तो ऐसे में Brazil और चीन का आना और अपनी करेंसी, क्योंकि इसका डर बहुत तगड़ा है अमेरिका को कि कहीं ऐसा ना हो कि वो जो पूरा का पूरा अभी इंटरैक्शन करता है, डॉलर से ही दुनिया चलती है, उसमें एक बहुत बड़ा दखल ये समझौता हो सकता है।
ये बहुत बड़ा दरार है, क्योंकि पहले रूस के ऊपर सैंक्शंस थे, इसीलिए रूस का तेल, चाहे उनका फर्टिलाइजर, चाहे उनका कोयला हो, ये सब डॉलर के बाहर इसकी व्यापार चल रही थी और इसका करेंसी भी डॉलर में, इस इन ट्रेड डॉलर में नहीं हो रहा था।
जी।
इसका वजह है कि उन्होंने रूस पर सैंक्शंस लगाया था और सैंक्शंस लगाने के बाद उन्होंने उसकी जो कहते हैं स्विफ्ट सिस्टम है, जिसके ज़रूर जितने बैंक की लेन देन होती है उससे होती है, स्विफ्ट सिस्टम से Russia को बहिष्कार कर दिया था।
यूक्रेन युद्ध के बाद। जी।
इसके बाद से जितने Russia के ट्रेड एग्रीमेंट हो रहे हैं वो डॉलर में नहीं हो रहे और स्विफ्ट बैंकिंग चैनल से भी नहीं हो रहे हैं।
और इससे दो चीज़ होती है, एक तो है रिजर्व करेंसी पे खतरा होता है कि डॉलर की प्रभुत्व ख़त्म हो जाएगा दुनिया से। उसके साथ साथ और एक चीज़ है, उसको ट्रैक नहीं कर सकते, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, कितना हो रहा है।
कितना हो रहा है, कहाँ से कितना ट्रांजैक्शन है।
तो ये उनके लिए पूरी तरह से उसके इख्तियार में नहीं रहेगा, उसके निगाह में नहीं रहेगा, क्योंकि स्विफ्ट सिस्टम से जितने ट्रांजैक्शंस होते हैं उसके बारे में उनकी समझ है, उनकी खबर रखते हैं। और इसीलिए टारगेटेड सैंक्शन जिसे कहते हैं, इस देश पे इस ट्रांजैक्शन पे हम सैंक्शन कर सकते हैं, वो ख़त्म हो जाएगा। और अगर इस रास्ते पे, Brazil के रास्ते में दूसरा दुनिया भी, दूसरे दुनिया के देशों भी चलने शुरू करे, तो डॉलर का रिजर्व करेंसी जो का भूमिका रहा है और सबसे बड़ा जो भूमिका रहा है उसके ज़रिए सैंक्शंस इम्पोज करना।
जी।
एक इसके एक अजीब व गरीब दुनिया में एक क्रम चलता है, एक सिक्का चलता है अमेरिका को, लोगों को नहीं मालूम है। वो यह है कि डॉलर में जब आप ट्रेड करते हैं तब अमेरिका कहता है कि आपको डॉलर चाहिए तो आपको हमारा फेडरल बैंक से लेना पड़ेगा डॉलर, और जब फेडरल बैंक से हमारा डॉलर लेंगे तब ये ट्रांजैक्शंस अमेरिका इस पे सैंक्शंस लगा सकता है, क्योंकि ये हमारा देश के कानून के अंदर आप दायरे में आप आ गए। तो
जैसे ही आपने डॉलर के साथ डॉलर में ट्रांजैक्शन किया,
जिसने ही अपना ट्रेड नेगोशिएशंस में आपने डॉलर का नाम लिया, इसका मतलब you are under हमारा America के लीगल अधिकार हमारी होगी उस पर दखलंदाजी करने की।
America के फेडरल पूरे स्ट्रक्चर में आ जाएंगे आप,
तो ये जो उनका कहना है, इसीलिए डॉलर के रिजर्व करेंसी से जितना नुकसान लोगों का है, इस चीज़ से दुख है, इस चीज़ से बात इनकी निकलती है कि ये अगर हम मान लें तो इसका मतलब अमेरिका कभी भी हमारा कोई भी ट्रेड होगा, किसी से भी ट्रेड होगा, उसके अंदर दखल अंदाजी कर सकता है। और ये मामूली बात नहीं, आज इसका जिक्र नहीं करेंगे, इसके ऊपर बहुत लोग जेल जा चुके हैं, कंपनियां बिक गई है और इसमें अमेरिका के बहुत बड़े फायदे हुए हैं। तो इसका ये भी मतलब होता है कि अमेरिका किसी भी विदेशी बैंक हो, विदेशी कारोबार हो, उस पर बहुत बड़ा फाइन लगा सकता है, हर्जाना उनसे मांग सकता है, क्योंकि अपने डॉलर पे ट्रांजैक्शन की हमारे कानून के मुताबिक ये गलती आपने की।
और उनके कानून को नहीं माना।
तो ये जो चीज़ है
यानी बॉस अमेरिका ही रहता है कहीं पर भी डील अगर डॉलर में होती है तो।
डॉलर में होता है, तो ये जो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल उनकी क्या कहेंगे पहुंच है, तो वो अगर डॉलर में नहीं होता, उनके बैंकों के ज़रिए नहीं होता, स्विफ्ट सिस्टम के अंदर नहीं होता, तो उनके हाथ वहाँ तक नहीं पहुँच सकती है और वो पता भी नहीं कर पाएंगे किस चीज़ कितना उसके ट्रांजैक्शंस हुए हैं। तो उनके लिए रूबियो के जो कहना है बिल्कुल सही है कि ये रिजर्व करेंसी से इसकी भूमिका धीरे धीरे संकुचित हो जाएगा। रिजर्व करेंसी उसके लिए डॉलर के जगह पर और कोई जल्दी आने वाला नहीं है, पर एक दूसरे की करेंसी में करेंगे तो अमेरिका का हाथ वहां तक नहीं पहुंच पाएगा। ये हमारे लिए खतरा है, नहीं कर पाएंगे, ये हमारे लिए खतरा है, क्योंकि दुनिया में हम जितने सैंक्शंस करते फिरे हैं, मेरे ख्याल से 6-7 हज़ार सैंक्शंस दुनिया में अमेरिका लगा चुकी है, कंपनियों पे, देशों पे, कुछ सेक्टर्स पे, Russia पे, शायद लोगों पे, बहुत सारे लोगों पे भी सैंक्शंस लगा चुके हैं।
और दखलंदाजी नहीं हो पाई है। जी
वो ख़त्म हो जाएगा, वो अधिकार, वो हथियार ख़त्म हो जाएगा। अगर ये होता है तो अमेरिका के लिए शंका की घंटी न सुननी।
हाँ, कि उसका प्रभुत्व कैसे बरकरार रहेगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर।
ओके।
दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि विश्व कूटनीति में चाहे मामला शुरू हुआ हो यूक्रेन युद्ध से या फिर चीन के बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय दबाव से, चीजें बहुत तेजी से बदल रही हैं और इसके कोर में, इसके केंद्र में है अर्थव्यवस्था और व्यापार, जिसमें चीन निश्चित तौर पर आज की तारीख में अमेरिका को कड़ी चुनौती दे रहा है। वह बता रहा है कि सिर्फ और सिर्फ उसी का हुक्म नहीं चलेगा, चीजें बदलेंगी। और शायद यह बात हम सबके लिए बहुत अच्छी है, जितनी विविधता हो, जितने अलग-अलग डायमेंशन और सोर्स ऑफ पावर होंगे, उतनी ही आजादी मिलेगी लोकतंत्र के लिए और अभिव्यक्ति के लिए। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक और पड़ताल दुनिया भर की, क्योंकि दुनिया की ये खबरें सिर्फ और सिर्फ आप तक हम ही पहुंचाते हैं। शुक्रिया।